सिखों के दसवे गुरु गोविन सिंग की पवित्र तपु स्थली हिमकुंड साहिब की यात्रा बारिश के अलट के चलते अस्थाई तौर पर बंद कर दी गई थी लेकिन सुभा मौसम साफ होते ही यात्रा सुचारू कर दी गई है फिलहाल खांगरिया से 450 तीर्थ यात्री ह हिमकुंड साहिब के लिए रवाना हुए है आपको बतारे कि बीते रोज खांगरिया मुखे बाजार के ठीक सामने पहाड तूट गया था वहीं हालंकि इसमें किसी तरह का कोई नुकसान नहीं हुआ लेकिन एहतियातन यात्रा रोक दी गई थी वहीं मौसम के मिजास को पर बंदन ने प्रशासन सेनुमती लेकर यात्रा शूकरवाई बतारे कि उपजला अधिकारी जोशी मठ की और से तेज बारिश के पूर्व अनुमान को देखते हुए हिमकुंड साहिब की यात्रा रोकने का निर्ने लिया गया था अमकेन यूस के बैक स्रपोर्ट